हेलो एवरीवन, चलिए देखते हैं अगला टॉपिक। अगला टॉपिक है application of determinant in coordinate geometry. अगर इसकी बात करें तो पहला इसका यूज है कि भाई to find the area of triangle, to find area of triangle. बच्चे ने कहा सर जी अगर एरिया ऑफ ट्रायंगल चाहिए तो पहले उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। मैंने कहा हाँ, ट्रायंगल में तीन वर्टाइसेस होती हैं A B and C. Suppose हमारे पास उसके कोऑर्डिनेट्स हो X one Y one, X two Y two and X three Y three. अगर हमारे पास ये तीन कोऑर्डिनेट्स होना तो हम एरिया ऑफ ट्रायंगल बहुत ही आराम से ढूंढ सकते हैं। इसका फॉर्मूला है half of determinant of X one Y one one, X two Y two one, X three Y three one. इसे सॉल्व करने पर आपको आंसर मिल जाता है। एक और बात, अगर इसे सॉल्व करने पर जो भी आंसर मिले ना आपको उसको पॉजिटिव में कन्वर्ट करके ही लिखना है। अगर पॉजिटिव आया तो एज it is लिख दो, अगर नेगेटिव आया तो भी हमें उसे पॉजिटिव ही लिखना है, because we are finding area of triangle and area always कैसा होता है, पॉजिटिव होता है। बच्चे ने कहा सर इसे खोल के दिखाओ। मैंने कहा ठीक है चलो इसे खोल के देखते हैं कि कैसे होगा। मैंने कहा इसे मैं पहली कॉलम से सॉल्व करना चाहता हूँ तो कैसा दिखेगा, हाफ ऑफ। मैंने कहा देखो यहाँ लिखा है एक्स वन, फिर आएगा ब्रैकेट। मैंने कहा पहली साइन होती थी प्लस, उसके बाद माइनस, उसके बाद प्लस, तो क्या होगा यहाँ पे आएगा minus X two bracket, plus हो जाएगा एक्स थ्री ब्रैकेट। मैंने कहा देखो ध्यान से देखेंगे ना तो यहाँ पे क्या होगा, हम एक्स वन के लिए उसकी कॉलम एंड रो को रिमूव करते थे, तो कैसा होगा अगर मैं रो को एंड कॉलम को रिमूव करूंगा तो यहाँ पे होगा वाई टू माइनस यहाँ पे होगा Y three. Same way X two के लिए अगर हम कोशिश करेंगे तो क्या होगा Y one minus Y three. फिर क्या होगा एक्स थ्री के लिए अगर मैं रिमूव करूंगा तो क्या होगा Y one minus Y two. मैंने कहा देखो यहाँ पे ये माइनस है बाकी सब प्लस है, तो एक काम करते हैं यहाँ से मैं माइनस बाहर निकालता हूँ जिससे ये प्लस हो जाए, तो कैसा दिखेगा एक्स वन ये होगा Y two minus Y three, यहाँ से माइनस बाहर आया तो प्लस एक्स टू, अंदर हो जाएगा Y three minus Y one plus X three, यहाँ पे क्या हुए Y one minus Y two. बच्चे ने कहा सर ये तो सेम टू सेम हमने टेंथ में पढ़ा था, यही फॉर्मूला आ गया। मैंने कहा बिल्कुल वही फॉर्मूला आ गया, मतलब ये जो वही फॉर्मूला है ना यहीं से डिराइव हुआ है। बच्चे ने कहा सर तब तो हमने अलग तरीके से डिराइव किया था। मैंने कहा वो भी मेथड सही है, ये भी मेथड सही है, लेकिन आपको ये फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है, आप इसे ही सॉल्व करोगे ना तो इतने स्टेप तक तो आपके पास आंसर आ चुका होगा। मैंने कहा देखो इसका एक और बढ़िया सा यूज है कि भाई सपोज अगर आपके पास कोई तो तीन पॉइंट हो, suppose A of X one Y one, B of X two Y two and C of X three Y three, तो अगर वो इस तरह से एक स्ट्रेट लाइन के अंदर है। तो आपको बता दूं अगर वो तीनों स्ट्रेट लाइन के अंदर है मतलब उसे बुलाते हैं कोलिनियर। क्या बुलाते हैं? कोलिनियर। तो जब भी ये कोलिनियर होंगे ना तो ये कोई भी ट्रायंगल नहीं बना रहे, क्योंकि ये तीनों पॉइंट कैसे थे? ट्रायंगल के वर्टाइसेस थे। तो यहाँ पे ये कुछ एरिया कवर कर रहे थे, ये कुछ एरिया कवर कर रहे थे, तो इसका एक फाइनाइट नंबर मिल रहा था, उसका हमें कुछ आंसर मिल रहा था। यहाँ पे ये ट्रायंगल नहीं बना रहे तो इसका कोई एरिया नहीं मिलेगा, इसलिए हम बता सकते हैं कि भाई area of triangle equal to अगर जीरो हो जाए ना तो हम कह सकते हैं कि भाई ये तीनों पॉइंट्स कैसे होंगे? कोलिनियर। या हम कह सकते हैं अगर ये तीनों कोलिनियर दिए हो ना तो उसका एरिया क्या होता है? हमेशा जीरो होता है। उसके ट्रायंगल का एरिया क्या होता है? जीरो होता है। तो बच्चे ने कहा सर इस पर से हमें कुछ ऐसा मिलेगा, half of x one y one one, x two y two one, यहाँ पे x three y three one equal to zero. मैंने कहा हाँ देखो ये टू उधर चला जाएगा और one into anything is as it is, तो हमें कुछ ऐसी कंडीशन जनरेट होके मिलेगी कि भाई x one y one one, x two y two one, x three y three one. तो ये क्या आ गई? ये कंडीशन ऑफ कोलिनियरिटी आ गई कि जब भी तीन पॉइंट्स कोलिनियर हो तो उसका डिटर्मिनेंट इस तरह से इक्वल टू जीरो होगा। या हम कह सकते हैं कि हमने ऐसा डिटर्मिनेंट ढूंढा और हमें इक्वल टू जीरो मिला तो वो तीनों पॉइंट कैसे होंगे? कोलिनियर होंगे। कैसे होंगे? कोलिनियर होंगे। चलिए देखते हैं अगला टॉपिक। अगला टॉपिक है equation of a line passing through two given points. देखो यहाँ पे उन्होंने कहा है कि भाई कोई लाइन हो उसका हमें इक्वेशन दो जो पास हो रही हो दो पॉइंट से। मैंने कहा दो पॉइंट कौन से होंगे? ए एंड बी। उसके कोऑर्डिनेट्स हमें दिए हो suppose x one y one and यहाँ पे एक्स टू वाई टू। तो आपको बता दूं यहाँ पे ये लाइन है ना किससे बनी होती है? कोई भी मूविंग पॉइंट से। उस पॉइंट को मैं बुला लेता हूँ P of x comma y, P of x comma y. तो बच्चे ने कहा सर ये तीनों पॉइंट तो कोलिनियर होंगे। मैंने कहा बिल्कुल, और तीनों पॉइंट कोलिनियर होंगे ना तो अभी मैंने बताया था कि कोलिनियरिटी की एक कंडीशन है कि भाई इसका एरिया क्या होता है? जीरो। क्या होता है? जीरो। इस पर से हमने सीखा था कि भाई एक डिटर्मिनेंट मिलता है हमें उसके इक्वल टू जीरो मिलता है, मतलब कि एक्स वाई वन, यहाँ पे x one y one one और ये है x two y two one equal to zero. ये डिटर्मिनेंट इक्वल टू क्या हो जाता है? जीरो। कहाँ से आया ये? तो मैंने कहा देखो area of triangle equal to होगा zero because it is not forming any triangle. तो हम कह सकते हैं half of its determinant equal to zero क्योंकि ये फॉर्मूला है। तो मैंने कहा देखो यहाँ पे हम लिखेंगे एक्स वाई वन, यहाँ पे x one y one one, यहाँ पे x two y two one. ये हाफ उस तरफ जाएगा तो क्या होगा, ये टू यहाँ से उधर जाके जीरो हो जाएगा, one into anything as it is. तो हमें इस तरह की कुछ कंडीशन मिलेगी। अगर मैं इसे एक्सपांड करूंगा ना तो देखो मेरे पास x one y one and x two y two है, लेकिन एक्स एंड वाई नहीं है, तो मुझे एक एक्स एंड वाई वाला इक्वेशन मिलेगा। ये कौन सा होगा? ये होगा equation of line which is passing from two given point, which is equation of line passing from two given point. कैसे मिलेगा हमें? X y one, x one y one one, x two y two one, इसका डिटर्मिनेंट इक्वल टू जीरो करके हमें सॉल्व कर देना है। हेलो एवरीवन, चलिए देखते हैं एक्सरसाइज 4.3 क्वेश्चन नंबर 1। यहाँ पे पहला क्वेश्चन कहता है find the area of triangle with vertices at the point in each of the following. मतलब यहाँ पे हमें वर्टाइसेस दी है और हमें एरिया ऑफ ट्रायंगल ढूंढना है। बच्चा कहता है सर यहाँ पे ये तीन कोऑर्डिनेट्स दिए हैं, कोऑर्डिनेट्स पॉइंट, तो मैं इसे एक्स वन वाई वन, इसे एक्स टू वाई टू और इसे एक्स थ्री वाई थ्री बुला सकता हूँ। मैंने कहा बिल्कुल आप इसे ऐसा बुला सकते हैं। और हर कोई जानता है कि जब भी हमारे पास तीन पॉइंट्स और उसके कोऑर्डिनेट होना तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या हो जाता है, हाफ ऑफ डिटर्मिनेंट। मतलब कैसा, x one y one one, x two y two one, x three y three one. बच्चे ने कहा सर अब क्या करना है? मैंने कहा सिंपल सी बात है, यहाँ वैल्यू रख देंगे, हमारा काम हो जाएगा। यहाँ पे मैं हाफ ऑफ और फिर यहाँ पे डायरेक्टली वैल्यू रख सकता हूँ। क्या था एक्स वन वाई वन, यहाँ पे था वन जीरो, यहाँ पे होगा वन, यहाँ पे है सिक्स जीरो, यहाँ पे होगा वन, यहाँ पे है फोर थ्री एंड यहाँ पे वन। अब हम इसे क्या करेंगे, सॉल्व कर देंगे। बच्चे ने कहा सर जी कैसे सॉल्व करेंगे? मैंने कहा देखो आप कोई भी रो या कोई भी कॉलम से सॉल्व कर सकते हो। मैंने देखा यहाँ पे कि भाई अगर इस दूसरी कॉलम को देखा जाए ना तो दो जीरो आ रहा है, मतलब जहाँ पे ज़्यादा जीरो होना उससे हमें सॉल्व करने में काफ़ी आसानी रहती है। तो मैंने कहा यहाँ से मैं सॉल्व करूंगा। तो बच्चे ने कहा सर यहाँ पे साइन होती है हमेशा माइनस, क्योंकि यहाँ प्लस होती है तो यहाँ माइनस, फिर यहाँ पे प्लस और यहाँ पे माइनस, मतलब यहाँ पे आ जाएगा माइनस जीरो, फिर ब्रैकेट प्लस जीरो, फिर ब्रैकेट। मैंने बोला zero into anything is zero, तो उस पर ध्यान ही नहीं देना, सिर्फ माइनस थ्री पे हमें ध्यान देना पड़ेगा। तो क्या करेंगे, उसकी रो एंड कॉलम को रिमूव कर देंगे, बाकी बचा उसका माइनर हम ढूंढ लेंगे। तो क्या होगा, देखो वन वन ज़ा वन माइनस सिक्स वन ज़ा सिक्स। मैंने कहा देखो यहाँ पे है वन बाई टू, अगर यहाँ पे इसका कैलकुलेशन करेंगे तो क्या होगा, one minus six is actually minus five, minus five and minus three हमें क्या देंगे? मैंने कहा देखो माइनस माइनस प्लस देंगे एंड थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। बच्चे ने कहा सर फिफ्टीन बाई टू मतलब सेवन पॉइंट फाइव। मैंने कहा बिल्कुल, तो ये आ गया हमारा आंसर। ये क्या है हमारा आंसर। बच्चे ने कहा सर दूसरे में, मैंने कहा देखो यहाँ पे भी इसे हम एक्स वन वाई वन, इसे एक्स टू वाई टू, इसे एक्स थ्री वाई थ्री बुला लेंगे। फिर क्या करेंगे, सेम वे सेम वे हम यहाँ पे एरिया ऑफ ट्रायंगल ढूंढ लेंगे। हाफ ऑफ क्या करते थे हम, x one y one one, x two y two one, x three y three one. तो बच्चे ने कहा सर यहाँ वन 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 लिख देते हैं और यहाँ से उसके कोऑर्डिनेट लिख देते हैं। मैंने कहा बिल्कुल वही करेंगे। देखो यहाँ एक्स वन वाई वन क्या दिया है, टू एंड सेवन, फिर क्या है यहाँ पे वन एंड वन, फिर क्या है यहाँ पे टेन एंड एट। अब इसे सॉल्व कर देना है। बच्चे ने कहा देखो यहाँ पे हर जगह जीरो नहीं है, मतलब हमें कोई भी रो या कोई भी कॉलम से करे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने कहा पहली रो से ही कर लेते हैं। क्या होगा, टू bracket minus seven bracket plus one bracket. क्या करेंगे यहाँ पे टू की, मतलब ये वाली जो रो है ना उसे रिमूव करेंगे और उसके लिए उसकी कॉलम को भी रिमूव कर देंगे। तो मैं यहाँ इसे ढक दे रहा हूँ, तो इसका डिटर्मिनेंट क्या होगा, वन वन ज़ा वन माइनस एट। देखो वन माइनस एट क्या होगा, माइनस सेवन। क्या होगा, माइनस सेवन। मैंने कहा फिर अब अगर सेवन के लिए अगर हम रो एंड इस कॉलम को अगर रिमूव करेंगे तो क्या होगा, वन वन ज़ा वन माइनस टेन। तो मैंने कहा one minus ten is actually minus nine. फिर इसके लिए अगर रो एंड कॉलम को रिमूव करेंगे तो क्या होगा, एट माइनस टेन होता है माइनस टू। मैंने कहा अब, अब यहाँ पे two into minus seven is minus fourteen. देखो माइनस बाहर आएगा तो प्लस सेवन नाइन ज़ा एक्चुअली सिक्सटी थ्री होता है, माइनस बाहर आएगा वन टू ज़ा टू। मैंने कहा अगर ध्यान से देखेंगे तो 63 में से 14 जाएगा तो क्या होगा, मैंने कहा 49 बचेगा। बच्चे ने कहा कैसे, मैंने कहा पहले 69 में से सिर्फ 4 को माइनस करेंगे तो 59, फिर 10 को भी माइनस कर देंगे तो बचेगा 49। 49 में से मैं फिर 2 माइनस करूंगा तो होगा 47, 47 और नीचे कौन था यहाँ पे 2। तो मैंने कहा अगर इसे डिवाइड करेंगे ना तो इसका आंसर आएगा 23.5, 23.5। आप चाहो तो इसे फ्रैक्शन में भी रख सकते हो या डेसिमल में भी लिख सकते हो। बच्चे ने कहा सर यहाँ पे फिर ये एक्स वन वाई वन, मैंने कहा ये एक्स टू वाई टू और ये हो जाएगा एक्स थ्री वाई थ्री। तो यहाँ पे भी आप सेम वे कह दोगे कि भाई एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होगा, हाफ ऑफ डिटर्मिनेंट ऑफ यहाँ पे वन वन वन, यहाँ पे एक्स वन वाई वन, यहाँ पे एक्स टू वाई टू, यहाँ पे एक्स थ्री वाई थ्री। मैंने कहा अब इसे हम सॉल्व करेंगे, आप चाहो ऐसे सॉल्व कर सकते हो, देखो हाफ करके। मैंने कहा मैं यहाँ पे सेम वे पहली रो से ही सॉल्व करना चाहता हूँ, तो क्या करूँगी, यहाँ पे प्लस आता है, यहाँ माइनस और यहाँ पे प्लस। देखो प्लस होगा ना तो प्लस माइनस तो माइनस ही रहेगा, ठीक है, लेकिन यहाँ माइनस माइनस प्लस हो जाता है एंड यहाँ पे प्लस वन ही रहेगा। फिर क्या होगा, इसके लिए इसकी रो को रिमूव करेंगे और कॉलम को मैंने भी रिमूव कर दिया, तो क्या होगा टू वन ज़ा टू माइनस माइनस एट, यानी माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो यहाँ टू प्लस एट क्या हो जाता है, टेन हो जाता है। फिर यहाँ पे क्या होगा, इस माइनस थ्री के लिए यानी माइनस माइनस प्लस थ्री के लिए हम रो एंड कॉलम को रिमूव करेंगे तो क्या होगा, वन थ्री ज़ा थ्री माइनस माइनस प्लस वन, तो वन थ्री ज़ा थ्री प्लस वन यानी थ्री प्लस वन हो जाता है फोर। मैंने कहा प्लस वन के लिए अगर रो एंड कॉलम को रिमूव करेंगे तो यहाँ minus eight minus minus plus two, देखो यहाँ minus twenty four plus two, क्योंकि माइनस एट थ्री ज़ा माइनस ट्वेंटी फोर, यहाँ पे माइनस माइनस प्लस टू हो जाएगा तो माइनस ट्वेंटी फोर प्लस टू हमें देता है माइनस ट्वेंटी टू। अगर हम इसे सॉल्व करेंगे तो इसका answer minus twenty, three four ज़ा ट्वेल्व, यहाँ पे इसका माइनस बाहर आएगा, ठीक है, तो यहाँ पे हम माइनस लिख सकते हैं, यहाँ पे हम इसे डायरेक्ट सॉल्व भी कर सकते हैं। मैंने कहा देखो यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा minus forty two. Minus forty two में से हम अगर प्लस ट्वेल्व को कटा देंगे तो क्या बचेगा यहाँ पे? यहाँ पे बचेगा एक्चुअली माइनस थर्टी। तो बच्चे ने कहा sir half of minus thirty क्या हो जाता है? मैंने कहा देखो माइनस फिफ्टीन हो जाता है, लेकिन एरिया कभी नेगेटिव होता नहीं है, कभी नेगेटिव होता नहीं है। तो मैं यहाँ पे आंसर करके ले क्या लिख दूंगा? फिफ्टीन। क्या लिख दूंगा? फिफ्टीन, क्योंकि एरिया कैसा है, एक नंबर होता है वो भी पॉजिटिव। कैसा होता है हमेशा एरिया? पॉजिटिव। अगला क्वेश्चन कहता है show that A B and C are collinear. मैंने कहा देखो तीन पॉइंट कोलिनियर कब होते हैं? जब वो कैसे हो, एक ही लाइन में हो। तो बच्चे ने कहा सर तीन पॉइंट से तो हमने ट्रायंगल भी बना हुआ देखा है। मैंने कहा देखो ट्रायंगल होता है ना, उसका एक पर्टिकुलर एरिया होता है, लेकिन अगर यही ट्रायंगल के तीनों पॉइंट अगर एक ही लाइन पे आ जाए, अगर एक ही लाइन पे आ जाए तो कुछ इस तरह से दिखेंगे। तो हमें दिख रहा है कि ये कोई भी एरिया कवर नहीं कर रहे, ये कोई भी एरिया कवर नहीं कर रहे, मतलब एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी क्या होता है? जीरो होता है। जब भी पॉइंट्स कोलिनियर होते हैं तो उसका ट्रायंगल का एरिया क्या होगा? जीरो होगा, क्योंकि ये ट्रायंगल बना ही नहीं रहे। तो बच्चे ने कहा सर जी यानी कि अगर हम इसको ट्रायंगल के कोऑर्डिनेट मान के इसका एरिया ढूंढने निकले और इसका एरिया जीरो आ गया तो ये कोलिनियर है। मैंने कहा बिल्कुल। तो क्या करेंगे हम, इसका एरिया ढूंढेंगे और बच्चा बच्चा जानता है एरिया ऑफ एबीसी क्या होता है, half of determinant of x one y one one, x two y two one, x three y three one. और बच्चा बच्चा जानता है ये है एक्स वन वाई वन, तो मैंने कहा ये ए बी प्लस सी और यहाँ पे वन। फिर ये है एक्स टू वाई टू, तो ये बी, ये सी प्लस ए और ये वन। यहाँ पे है एक्स थ्री वाई थ्री, तो ये है सी, यहाँ है ए प्लस बी और यहाँ है वन। अब बच्चे ने देखा सर यहाँ बी एंड सी है लेकिन ए बेचारा दूर है, यहाँ पे देखो सी एंड ए है लेकिन बेचारा बी दूर है। तो मैंने कहा चलो इसे यहाँ जोड़ देते हैं, सब आपके नज़दीक नज़दीक आ जाए। यानी मैं क्या करूँगा, कॉलम टू के अंदर कॉलम टू प्लस कॉलम वन कर दूंगा, तो क्या होगा, ये सब नज़दीक नज़दीक आ जाएंगे। ये यहाँ जाएगा तो A plus B plus C, ये यहाँ जाएगा ना तो A plus B plus C, फिर ये भी यहाँ जाएगा ना तो A plus B plus C. मैंने कहा देखो यहाँ one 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 as it is, यहाँ A B and C as it is. बच्चे ने देखा कॉलम टू बोल रही है कि मेरे पास A plus B plus C common पड़ा है। मैंने कहा चल बाहर निकाल लेते हैं। तो यहाँ से अगर बाहर निकालेंगे ना तो A plus B plus C, नीचे क्या बचेगा टू, क्या बचेगा टू। बच्चे ने कहा सर फिर क्या होगा, मैंने कहा देखो यहाँ ए बी एंड सी, यहाँ पे क्या बचेगा वन वन वन, यहाँ पे वन वन वन। बच्चे ने कहा सर यहाँ पे column two equal to column three है। मैंने कहा देखो कभी भी कोई दो रो या किसी दो कॉलम अगर आइडेंटिकल होना, मतलब उसके सारे कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट इक्वल होना, तो उस डिटर्मिनेंट का आंसर क्या आता है, जीरो। क्या आता है, जीरो। मैंने कहा अगर ये जीरो ना तो zero into anything is what, zero. अच्छा मतलब एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी क्या हो गया, जीरो हो गया। तो मैं कह सकता हूं कि भाई ए बी एंड सी कैसे हो गए, कोलिनियर, हैंस प्रूव्ड। अगला क्वेश्चन दिया है question number three, Find value of k if area of triangle equal to 4 unit square and vertices are given. अच्छा, उन्होंने कहा है कि एरिया ऑफ ट्रायंगल 4 दिया है। मैंने कहा देखो यहाँ पे पॉजिटिव आंसर दिया है क्योंकि एरिया हमेशा कैसा होता है, पॉजिटिव। ठीक है, कैसा होता है, पॉजिटिव। अगर आपका आंसर कैलकुलेशन में नेगेटिव आया ना तो भी आप उसे किस में कन्वर्ट कर दोगे, पॉजिटिव में। किस में कन्वर्ट कर दोगे, पॉजिटिव में। तो बच्चे ने सवाल पूछा कि सर यानी कि अगर हम जब कैलकुलेट कर रहे होंगे, अगर हम जब कैलकुलेट कर रहे होंगे तो इसका आंसर 4 की जगह या तो प्लस फोर भी आया होगा या तो माइनस फोर भी आया होगा। मैंने कहा बिल्कुल, उसके दो पॉसिबिलिटी हो सकती है। यानी कि, यानी कि ये एरिया जब कैलकुलेट हुआ होगा ना तो प्लस फोर या तो माइनस फोर कुछ भी आया होगा। बच्चे ने कहा सर ढूंढते कैसे हैं? मैंने कहा यार अभी तो दिखाया था, उसमें मैंने प्लस वाले और माइनस वाले दोनों एग्जाम्पल हमारे आए थे। तो चलिए देखते हैं अगर ऐसे तीन वर्टाइसेस दिए होते तो हम उसका एरिया कैसे ढूंढते। बच्चे ने कहा sir area of triangle equal to हम हाफ ऑफ करके डिटर्मिनेंट लिख देते हैं। मैंने कहा देखो डिटर्मिनेंट पे क्या लिखेंगे, X one Y one one, यहाँ पे है x two y two one, यहाँ है x three y three one. अच्छा, बच्चे ने कहा सर इसके इक्वल टू आंसर क्या आने वाला है? मैंने कहा देखो या, हमें पता है कि यहाँ 4 दिया है, यहाँ पे 4 दिया है, लेकिन, लेकिन जब इसे सॉल्व करते ना और के की वैल्यू अगर पता होती तो हो सकता है प्लस फोर आता या तो माइनस फोर आता, हमें पता नहीं है। तो इसे मैं, इसे मैं किससे कंपेयर करूंगा, प्लस या माइनस फोर से, डायरेक्टली सिर्फ 4 नहीं लिख दूंगा, याद रखना ये बहुत ही मज़ेदार चीज़ है। अच्छा, बच्चे ने कहा सर यानी कि एरिया ऑफ ट्रायंगल हमें क्या दिया है, प्लस और माइनस फोर। यस, एक्चुअली इसका फाइनल आंसर हम लिखते तो प्लस फोर लिखते हैं, लेकिन वाइल कंपैरिजन की इसका आंसर क्या आया होगा हमें पता ही नहीं कि प्लस फोर आया होता कि माइनस फोर आया होता, इसलिए मैं इसे यहाँ पे इसके साथ कंपैरिजन के टाइम प्लस और माइनस साइन लगाऊंगा और दोनों तरीके से सॉल्व करूंगा। अच्छा, बच्चे ने कहा सर इसका आंसर क्या होगा? मैंने बोला हाफ करके यहाँ पे हम इसे सॉल्व करेंगे। बच्चे ने कहा सर यहाँ दूसरी कॉलम को देखा जाए ना तो दो ज़ीरो दिए। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है, यहाँ पे आता है माइनस, यहाँ पे प्लस एंड यहाँ पे माइनस, तो इससे जीरो से जहाँ ज़ीरो दिया है वहाँ से सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, तो मैं डायरेक्टली माइनस टू से सॉल्व करूँगा तो क्या होगा, उसकी कॉलम एंड रो कट हो जाएगी। तो क्या होगा, मैंने कहा सिंपल सी बात है, बाकी बचा उसका डिटर्मिनेंट क्या होगा यहाँ पे के माइनस फोर। मैंने कहा देखो मैं चाहूँ ना तो इस टू को अंदर भेजूँ तो ये कट हो जाएगा, फिर माइनस अंदर जाएगा तो ये प्लस हो जाएगा तो फोर, ये माइनस हो जाएगा तो माइनस के। अब बच्चे ने कहा यहाँ पे प्लस और माइनस फोर लिखा है, मैंने कहा बिल्कुल, यानी यहाँ से दो केस हो जाएंगे कि भाई four minus k equal to plus four भी हो सकता है, four minus k equal to minus four भी हो सकता है। हमें क्या चाहिए, वैल्यू ऑफ के। तो मैंने कहा देखो के को एक तरफ ले लेते हैं और इसे इधर ले लेते हैं, तो के उस तरफ जाके प्लस हो जाएगा, ये फोर था, ये इस तरफ आके माइनस फोर, तो ये दोनों कट होके के इक्वल टू क्या देंगे, जीरो। बच्चे ने कहा सर यहाँ पे इसे इधर और इसे इस तरफ लूँ ना तो ये फोर और इस तरफ आके ये प्लस हो जाएगा, ये इस तरफ आके माइनस हो जाए का प्लस हो जाएगा, तो k इक्वल टू क्या होगा, फोर प्लस फोर एट, यानी यहाँ पे k के दो आंसर पॉसिबल है। मैंने कहा देखो अगले में सेम तरीके से यहाँ पे हम ट्राई करेंगे कि भाई ये एक्स वन वाई वन, ये एक्स टू वाई टू, ये एक्स थ्री वाई थ्री होता ना, तो एरिया ऑफ ट्राइंगल एक्चुअल में क्या होता, half of determinant of it. तो क्या लिखते हैं हम, हम लिखते हैं माइनस टू जीरो वन, यहाँ पे है जीरो फोर वन, यहाँ पे है जीरो के वन। मैंने कहा देखो हमें पता ही है कि हम इससे सॉल्व करते ना तो या हमें प्लस फोर मिलता या तो माइनस फोर, इसलिए मैं इसे प्लस और माइनस फोर लिखूंगा क्योंकि मैं इसी से कंपेयर कर रहा हूँ, फाइनल आंसर नहीं लिख रहा। तो मैंने कहा देखो यहाँ पे अब इसे सॉल्व करने का टाइम आ चुका है। बच्चे ने कहा सर जी यहाँ पे दो ज़ीरो है तो हमें इस कॉलम से सॉल्व करना चाहिए। मैंने कहा ठीक है चलो इस माइनस टू से सॉल्व करता हूँ तो क्या होगा, देखो यहाँ पे फोर वन ज़ा फोर माइनस के, मैंने कहा ये दोनों कट। अब अगर ये माइनस अंदर गया ना तो क्या होगा, देखो यहाँ पे प्लस और माइनस फोर, अच्छा मैंने कहा माइनस अंदर गया तो ये प्लस के हो जाएगा और यहाँ पे ये माइनस फोर हो जाएगा। मैंने कहा देखो यहाँ से दो केस चालू होंगे कि plus four equal to K minus four हो तब क्या होगा, minus four equal to K minus four हो तब क्या होगा। मैंने कहा ये उधर गया ना तो प्लस हो जाएगा तो K equal to four plus four eight. अच्छा ये उस तरफ गया ना तो ये माइनस का प्लस फोर हो जाएगा और यहाँ माइनस फोर था तो ये दोनों कट होके के इक्वल टू क्या देंगे, जीरो। तो यहाँ पे आंसर आएगा एट और जीरो। अगला क्वेश्चन दिया है यहाँ पे find equation of line joining one two three six. अच्छा मैंने कहा देखो यहाँ पे ये दिया है एक्स वन वाई वन, ये दिया है एक्स टू वाई टू। जब भी दो पॉइंट दिए हो, जब भी दो पॉइंट दिए हो और उसका हमें इक्वेशन चाहिए हो ना, तो मैंने कहा देखो ये पॉइंट इसका नाम मैं ए दे देता हूँ, इसका नाम बी दे देता हूँ, तो यहाँ पे ए एंड बी था। मैं एक अगर कोई पॉइंट पी मान लूँ ना, अगर कोई पॉइंट पी मान लूँ एक्स कॉमा वाई, तो मैं जानता हूँ कि ये कैसे है, कोलिनियर है। कैसे है, कोलिनियर है। तो मैं एक और बात जानता हूँ कि जब भी कोलिनियर हो ना तो हमें एक बढ़िया बात पता है कि एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या हो जाता है, जीरो, क्योंकि ये कोई ट्रायंगल नहीं बनाते तो कोई एरिया कवर नहीं करते। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या होता है, half of determinant equal to zero. Determinant में क्या लिखते थे हम, हम लिखते थे एक्स वाई वन, बाद में लिखेंगे एक्स वन वाई वन वन, बाद में लिखेंगे X two Y two one equal to zero. तो टू भी उधर जाके क्या बन जाएगा, जीरो। तो क्या बचा यहाँ पे, एक्स वाई वन, और फिर हमें इसकी वैल्यू पता है तो क्या करेंगे, एक्स वन वाई वन की यहाँ पे वैल्यू लिख देंगे वन टू, यहाँ पे थ्री सिक्स और यहाँ पे वन वन। तो ये क्या हो गया, ये हमने डायरेक्टली इसका फॉर्मूला डिराइव करके फिर से लिखा। अब अगर आप इसे सॉल्व करोगे ना तो जो भी रिलेशन देगा ना वो क्या होगा, इक्वेशन ऑफ दिस लाइन. तो बच्चे ने कहा सर जी यानी कि यानी कि डायरेक्टली हम X Y one, X one Y one one, X two Y two one equal to zero कर दे तो वो इक्वेशन मिलेगा हमें डेफिनेटली। मैंने कहा मिलेगा। मैंने कहा देखो यहाँ पे एक्स को लेके अगर हम इसे सॉल्व करें ना तो मैंने कहा देखो माइनस वाई और फिर आ जाएगा plus one equal to zero. देखो एक्स को लेके सॉल्व करेंगे तो उसकी रो एंड कॉलम क्या होगी, रिमूव होगी, तो क्या होगा वन टू ज़ा two minus six is actually minus four. मैंने कहा अगर वाई को लेके सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो क्या होगा, देखो यहाँ वन वन ज़ा one minus three, one minus three is minus two. मैंने कहा वन को लेके अगर सॉल्व करेंगे ना तो क्या होगा, सिक्स माइनस सिक्स क्या हो जाएगा, जीरो। मैंने कहा देखो यहाँ पे इसका आंसर माइनस फोर एक्स, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो यहाँ पे आएगा two y equal to zero. मैंने कहा देखो यहाँ पे एक काम कर सकते हैं हम कि भाई इसको, ठीक है, यहाँ से अगर माइनस टू कॉमन लेंगे ना तो क्या होगा, two x minus y equal to zero, minus two उस तरफ जाके जीरो के नीचे जाके जीरो बन जाएगा, तो हमें आंसर मिलेगा two x minus y equal to zero, which is our required answer. Same way यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन दिया है, find equation of line joining this two points, यानी ये एक्स वन वाई वन है, ये एक्स टू वाई टू है, तो हम डायरेक्टली कह सकते हैं इक्वेशन कैसा होगा। मैंने कहा देखो यहाँ पे एक्स वाई वन और बाद में यहाँ पे x one y one one यानी कि थ्री वन वन, यहाँ पे nine three one equal to zero. अब अगर इसे सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, देखो x को लेके सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, माइनस वाई को लेके करेंगे तो क्या होगा, प्लस वन को लेके करेंगे तो क्या होगा। मैंने कहा सिंपल सी बात है, इसकी रो तो रिमूव हो जाएगी, कॉलम को यहाँ पे रिमूव करेंगे तो one minus three minus two देंगे। अगर y से लेके सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, देखो थ्री माइनस नाइन क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स। फिर अगर वन से लेके सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे थ्री थ्री ज़ा नाइन माइनस नाइन जीरो। मैंने कहा ये इसके पास जाएगा तो माइनस टू एक्स, यहाँ minus minus plus six y equal to zero. मैंने कहा अगर माइनस टू कॉमन लूंगा तो x minus three y equal to zero, minus two उस तरफ डिवाइड में गया तो क्या बचेगा, x minus three y equal to zero. तो ये क्या आ गया हमारा, आ गया equation which is our required answer. अगला क्वेश्चन कहता है if area of triangle is 35 square unit with vertices A B and C then K equal to what. मैंने कहा देखो जब भी तीन वर्टाइसेस दिए हो ना तो हम सॉल्व करने की कोशिश करते थे एरिया को, और हमें पता है कि हो सकता है एरिया पॉजिटिव आए या तो नेगेटिव आए, ठीक है। उसके बाद हम फाइनल आंसर पॉजिटिव लिखते थे क्योंकि हमें पता है कि एरिया हमेशा कैसा होना चाहिए, पॉजिटिव। तो बच्चे ने कहा सर जी यहाँ पे भी फाइनल आंसर 35 लिखा है, मतलब हो सकता है कि भाई इसे जब हमने सॉल्व किया तो माइनस थर्टी फाइव आया हो या तो प्लस थर्टी फाइव, यानी यहाँ पे कैसे केस होंगे, दो केस होंगे कि यहाँ पे हो सकता है प्लस थर्टी फाइव हो या तो माइनस थर्टी फाइव। तो बच्चे ने कहा सर जी अब क्या करेंगे। मैंने कहा सिंपल सी बात है, अगर इसे मैं ए बुला लूँ, इसे बी बुला लूँ और इसे सी बुला लूँ ना, तो मैं एक बात जानता हूँ कि area of triangle equal to हम क्या लिखते थे, half of determinant of x one y one one. तो मैंने कहा देखो यहाँ पे हमें एक्स वन वाई वन दिख रहा है तो हम लिख देंगे टू माइनस सिक्स वन। यहाँ पे एक्स टू वाई टू भी दिख रहा है तो मैं फाइव फोर एंड वन भी लिख दूंगा। मैंने कहा एक्स थ्री वाई थ्री भी दिख रहा है तो मैं के फोर एंड वन भी लिख दूंगा। अब क्या करेंगे, इसे सॉल्व कर देंगे। देखो एरिया ऑफ ट्रायंगल, ठीक है, जब ऐसे ढूंढते हैं ना तो कभी प्लस भी आता है या तो माइनस भी आता है। मैंने बोला ऊपर आधा क्या है, देखो यहाँ पे दिया है थर्टी फाइव, मैंने कहा देखो यहाँ पे है हाफ, अगर इसे सॉल्व करेंगे ना तो मैंने कहा देखो हम इसे पहली रो से सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, तो क्या करेंगे, यहाँ पे टू, फिर ब्रैकेट, फिर माइनस लगाते थे, यहाँ पे दिया है माइनस सिक्स, फिर ब्रैकेट और फिर यहाँ पे प्लस वन, फिर ब्रैकेट। मैंने कहा देखो ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे हमने पहली रो का यूज़ किया तो उस रो को रिमूव करेंगे और यहाँ पे टू की टाइम पे टू की कॉलम को। तो मैंने कहा देखो फोर वन ज़ा फोर माइनस फोर वन ज़ा फोर। फिर अगर यहाँ से सिक्स से सॉल्व करूंगा तो क्या होगा, ये सिक्स की रो एंड कॉलम रिमूव होगी तो वन फाइव ज़ा फाइव माइनस के, तो यहाँ पे हो जाएगा फाइव माइनस की। अगर फिर मैं यहाँ वन से सॉल्व करूंगा तो उसकी कॉलम को भी रिमूव करूंगा तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी माइनस फोर के, तो यहाँ आएगा ट्वेंटी माइनस फोर के। फिर क्या करेंगे, मैंने कहा देखो टू यहाँ चला जाएगा तो प्लस और माइनस सेवेंटी हो जाएगा। मैंने कहा सिंपल सी बात है, यहाँ पे फिर क्या होगा, मैंने कहा four minus four zero, zero into anything zero, तो वो तो गया। मैंने कहा देखो माइनस माइनस कट होके प्लस हो जाता है। फिर मैंने कहा सिक्स को अंदर भेज देते हैं, सिक्स फाइव ज़ा thirty minus six into k is six k. मैंने कहा देखो अब क्या बचा, देखो वन को मल्टीप्लाई करने पर कुछ फर्क नहीं पड़ेगा तो ये twenty minus four k as it is. मैंने कहा देखो ये प्लस और माइनस सेवेंटी है, यहाँ पे क्या होगा थर्टी प्लस ट्वेंटी हो जाता है फिफ्टी, यहाँ पे minus six k and minus four k हमें देगा माइनस टेन के। अब मैंने कहा देखो प्लस और माइनस सेवेंटी है, यानी यहाँ पे दो केस खुलेंगे, एक बार प्लस एक बार माइनस। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ seventy equal to fifty minus ten k, यहाँ पे लिख सकता हूँ minus seventy equal to fifty minus ten k. अब मुझे चाहिए के, तो मैं क्या करूँगा, इसे इधर ले लूँगा, इसे इधर ले लूँगा, तो क्या होगा, मैंने कहा ये तो प्लस हो जाएगा लेकिन ये वाला उस तरफ जाके माइनस हो जाएगा। तो मैंने कहा देखो टेन के इक्वल टू इसका आंसर क्या आएगा माइनस ट्वेंटी। मैंने कहा टेन अगर डिवाइड में जाता तो जीरो जीरो कट कर देता, तो के इक्वल टू हमें क्या मिलता माइनस टू, क्या मिलता माइनस टू। मैंने कहा देखो यहाँ पे, यहाँ पे अगर मैं, अगर मैं इसे इधर ले लूँ और इसे इधर ले लूँ तो ये माइनस टेन के इस तरफ आके प्लस टेन के, ये उस तरफ जाके प्लस होगा तो फिफ्टी प्लस सेवेंटी। मैंने कहा फिफ्टी प्लस सेवेंटी तो होता है वन ट्वेंटी। बच्चे ने कहा अगर ये टेन डिवाइड में जाता तो ये दोनों कट हो जाते, तो मुझे के इक्वल टू एक और क्या आंसर मिलने के चांस थे ट्वेल्व। क्या चांस थे ट्वेल्व, यानी आंसर आया माइनस टू एंड ट्वेल्व। मैंने कहा देखते कौन से ऑप्शन में दिया है, मैंने कहा देखो यहाँ पे माइनस टू एंड ट्वेल्व दिया है, मतलब option D is the correct answer. Thank you.